यार इतना अंधेरा है कीचर तक नजर नहीं आ रही है कपड़े बदलू जल्दी वरना नमाज निकल जाएगी मिल जाएगी अभी पोँचो जल्दी मस्जद इतना अंधेरा हो रहा है कुछ नजर ही नहीं आ रहा नमाज ना निकल जाए जल्दी से कप्ड़े बदलू आओ भाई आओ रोश्नी में आजाओ इदर से आओ समल के आना गिर जाओगे समल के आना भाई ऐसे करके आजाओ मस्जिद आ गई है अब मैं नमाज पढ़ लेता हूँ अरे आप गए नहीं? नहीं अगर तिसरी बार गिर जाता तो अल्लाह टेरे पूरे मौलय के गुनाह आप कर देता फिर मैं क्या इसी डर की बजए से तेरी मदद करने आगया इसके जनाजे की नमाज मैं क्या? यहां का कोई मौला ना नहीं पढ़ेगा उसने जिन्दगी और शगां पर पी अपनी जिन्दगी में एक सजदा तक नहीं किया है उसने या ला क्या कहरू मेरे बेटे या ला तु हर बंदों से सत्तर माँ से जादा मुहबबच करता है मेरे बेटे ने मेरे बहुत खिद्मत किये तु इसे जन्नत दे दे रो ये मत मैं इसके जन्नाजे की नमाज पढ़ूँगा जाओ लोगों को बुला के लेके आओ अभी मेरे खौब में एक फरिश्टा आया जा हमारे जन्नती महमान का जन्नाजा पढ़ा मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही ये शराबी था तो इसको जन्नत मिल कैसे गई ये शराबी जरूर था लेकिन कभी इसने अपनी माँ का दिल ने दुखाया मैंने इसके हक में दुआ की और अल्ला ने मेरी दुआ सुन ले बेशक मा की दुआ जन्नत में घर बना देती है ड्रैवर ये कौन से रोड से लेके जा रहे हो सर हाइवे पर किसी वज़े से रोड बंद था कहीं मेरी फ्लाइट मिस ना हो जाए सर बहुत तेज़ वारिश है लगता है दूफान आने वाला है पास के किसी घर में कुछ दिर रुख जाते हैं बेतर यही रहेगा हाइवे रोड जाम हो गया इतनी तेज बारिश हुई के बारिश ने मुझे आपके घर में लाकर खड़ा कर दिया मैं देख रहा हूँ कि मा की दुआओं में इतनी ताकत होती है मैं ही डॉक्टर इशान हूँ आपके बेटे का इलाज मैं करूँगा आपके बेटे का इलाज में लाकर दोड़ा